Hey everyone, welcome to Gyan ka Basta. आज हम इस वीडियो में टीजीटी जीव विज्ञान 2021 के पेपर के सॉल्यूशन की बात करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास टीजीटी जीव विज्ञान के पेपर का सेट बी है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें अगर ये आपके लिए हेल्पफुल हो। आपके लाइक करने से हमें आगे की वीडियो बनाने के लिए और मोटिवेशंस मिलती है, सपोर्ट भी। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका से दूसरी कोशिका में पानी के विसरण को कौन निर्धारित करता है? क्वेश्चन नंबर वन के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, डीपीडी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर दो, जिसमें पूछा गया है डार्विन के द्वारा नहीं दिया गया था। क्वेश्चन नंबर दो के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी, उत्परिवर्तनवाद, डार्विन के द्वारा नहीं दिया गया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, जिसमें पूछा है साइकस के प्रशुक्रजन्यु होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए, लट्टू के आकार का बहुपक्ष्माभिक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चार, जिसमें पूछा है पक्सीनिया की प्रजाति जिसे पीत किट रोग होता है वह है। क्वेश्चन नंबर चार के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन डी, पक्सीनिया रिकोंडाइटा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, जिसमें पूछा है तिरछे व्यवस्थित अंडाशय दल लग्न अवस्था एवं स्तंभीय बीजांड विन्यास पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी, सोलेनेसी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छः, जिसमें पूछा है सामान्य श्वासनावधि में प्रश्वसित वायु अथवा निश्वसित वायु का आयतन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, ज्वारीय आयतन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें दिया है विरियन होता है। सेवन के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, न्यूक्लियोकैप्सिड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, जिसमें पूछा है हार्डी विनबर्ग साम्यता डैश प्रभावित होती है। क्वेश्चन नंबर आठ के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, दोनों के द्वारा। हार्डी विनबर्ग साम्यता उत्परिवर्तन के साथ साथ प्राकृतिक वरण के द्वारा प्रभावित होती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, जिसमें पूछा है मच्छर तथा मलेरिया का संबंध अन्वेषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर नौ के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, रोनाल्ड रॉस के द्वारा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर दस, जिसमें पूछा है सुकेंद्र की कोशिका में डैश के अक्ष सूत्र की सूक्ष्म नलिकाओं की व्यवस्था को नाइन प्लस टू प्रणाली कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर दस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी, दोनों में पक्ष्माभ तथा कशाभिका। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जिसमें पूछा गया है एक जीन के युग्म विकल्पी अलील आपस में सम्मिश्रित नहीं होते हैं और एफ टू पीढ़ी में दोनों लक्षणों की फिर से अभिव्यक्ति हो जाती है, यह कथन डैश है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, वी संयोजन का नियम। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, जिसमें पूछा है ओबेलिया कॉलोनी में निम्नलिखित में से कौन सा परिकला से आवृत नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर बारह के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी, मेड्यूसा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, जिसमें पूछा है नेरिस में रक्त किसके द्वारा पंप किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए जो राइट विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन बी, पृष्ठीय रक्त वाहिना वाहिनी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, जिसमें पूछा गया है मॉस एवं फर्न बहुकोशिकीय भ्रूण बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, स्त्रीधानी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जिसमें पूछा है प्रोकैरियोट्स में निम्न में से कौन सा अनुपस्थित होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए जो राइट विकल्प दिया गया है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। प्रोकैरियोट्स में नाभिकीय भित्ति, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट ये कोशिकांगक अनुपस्थित होते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, जिसमें खरगोश का दंत सूत्र पूछा है। तो क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए जो राइट आंसर है वो है option C. Next question number सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा गया है प्राणी जनित प्रोटीन में नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह के ऑप्शन में हमें डाउट है, इसलिए इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको आयोग द्वारा जारी किए गए उत्तरमाला की प्रतीक्षा करनी होगी। तो सत्रह का जो राइट आंसर हमें लगता है वो है ऑप्शन ए, डी अमीनो अम्ल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, जलोढ़ मृदा डैश का एक प्रकार है। क्वेश्चन नंबर अठारह का जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी, अंतःक्षेत्रीय मृदा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारतीय जोंक हिरुडिनेरिया विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? यहाँ पे सत्य नहीं बताना है दिए गए ऑप्शन में से हिरुडिनेरिया के बारे में। तो उन्नीस का जो राइट विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन डी, इसकी देह गुहा अति विकसित होती है। ये ऑप्शन सत्य नहीं है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बीस, जिसमें दिया गया है जिम्नोस्पर्म में फल नहीं बनते हैं क्योंकि ये पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस के लिए जो राइट आंसर है वो है बिना किसी अंडाशय के।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 जिसमें पूछा गया है शाखित कोनिडियोफोर पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए पेनिसिलियम में शाखित कोनिडियोफोर पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, लैमिएसी कुल का पुष्पक्रम होता है। क्वेश्चन नंबर 22 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी वर्टिसिलास्टर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 23, स्तनी वृक्काणु के निम्नलिखित भागों में से कौन सा वृक्क के मध्यांश में पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 23 के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी हेनले का पास। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 24, 24 में हमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस है? क्वेश्चन नंबर 24 के लिए जो राइट आंसर है वो है option A rota virus. Next question number 25 जिसमें पूछा गया है ऑरेलिया के रोपेलियम को और किस नाम से जानते हैं? 25 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी टेंट्यूक्यूलोस, टेंट्यूक्यूलोसिस्ट। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 26 जिसमें पूछा है निम्न में से यूग्लीना किस वर्ग का है? 26 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए फाइटोमस्टिगोफोरा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 27 जिसमें पूछा है त्रिगुणसूत्रता में बहुगुणित गुणसूत्रों की संख्या होती है। क्वेश्चन नंबर 27 के लिए जो राइट विकल्प है वो है option C two N plus one. Next देखिए क्वेश्चन नंबर 28 जिसमें क्वेश्चन दिया है पक्सीनिया ग्रामिनीस का डैश गेहूं पर बनता है। 28 के लिए जो राइट विकल्प है वो है option B uredospore. Next question number 29 जिसमें पूछा गया है कभी-कभी एकल जीन दोष बहुत से द्वितीयक प्रभाव उत्पन्न करता है, यह कहलाता है। 29 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी बहुप्रभाविता प्लियोट्रॉपी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30 जिसमें क्वेश्चन दिया है जनन ग्रंथि में युग्मक के बनने को कहते हैं। 30 के लिए जो राइट विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन सी युग्मक जनन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 31, कोलंबा कबूतर का पैक्टन किससे बना होता है? 31 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए रक्तक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 32 जिसमें पूछा है सामान्य जीवन चक्र में अनुक्रम होता है। क्वेश्चन नंबर 32 के लिए जो राइट विकल्प है वो है option B. Next question number 33, 33 में हमें पूछा है आंशिक रूप से पृथक जनसंख्या को कहते हैं। 33 के लिए जो राइट विकल्प है वो होगा ऑप्शन बी डीम।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस, सिफेलोकॉर्डेटा में वंश की संख्या है। चौंतीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पैंतीस, जब कई फ्लैजिला एक छोर में उपस्थित होते हैं तो ऐसे बैक्टीरिया जाने जाते हैं। पैंतीस का जो राइट विकल्प है वो है option C Lophotrichous. Next question number छत्तीस, डैश लगभग सभी पादप कोशिकाओं में नहीं मिलता है। छत्तीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए तारककाय पादप कोशिकाओं में नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतीस, जिसमें पूछा है पेपरमिंट प्राप्त किया जाता है। सैंतीस के लिए जो राइट विकल्प है वो होगा ऑप्शन डी मेंथा पाइपरिटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जिसमें हमें पूछा है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर को चुनिए। तो यहाँ पे हमें दिए गए सूची को मिलान करने के बाद, सुमेलित करने के बाद जो राइट आंसर मिलेगा वो होगा ऑप्शन थर्टी एट के लिए ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस, जिसमें पूछा है वयस्क एस्केरिस में पाए जाने वाले विषाणु की संख्या होती है। उनतालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो होगा ऑप्शन सी एक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चालीस, जिसमें पूछा गया है फैशियोला किसके द्वारा यकृत से चिपका रहता है। चालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी दो चूषकों के द्वारा चिपका रहता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, जिसमें पूछा गया है पैरामीशियम में पैरामीसिन किस कण के द्वारा उत्पन्न होते हैं। इकतालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है option A kappa. Next question number बयालीस, जिसमें पूछा है प्रॉन की संतुलन पुटी पाई जाती है। बयालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए प्रशृंगिका के अग्र कक्षांक में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, जिसमें पूछा गया है लाइकेन एक अच्छा सूचक है। तैंतालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी वायु प्रदूषण का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौवालीस, जिसमें पूछा गया है फेरेटिमा के किस खंड के बाद सभी सेप्टा में सेप्टल नेफ्रिडिया मिलते हैं। चौवालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए चौदह बटा पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, जिसमें पूछा गया है किस वैज्ञानिक के अनुसार राइजोस्फीयर न तो जड़ है न तना, बल्कि यह एक ऑर्गन सू जेनेरिस है। दिए गए क्वेश्चन पैंतालीस के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी बावर एवं गोयबेल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियालीस, रेड ड्रॉप प्रभाव किसके द्वारा अध्ययन किया गया था? क्वेश्चन नंबर छियालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी इमर्सन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, मेंडल का आनुवंशिकी का कार्य निम्न में से किस पर आधारित है? सैंतालीस के लिए जो राइट विकल्प है वो है option C Pisum sativum. Next देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में से किसने जंतुओं के भौगोलिक विस्तार का अध्ययन प्रारंभ किया था? अड़तालीस के लिए जो राइट विकल्प होगा वो होगा option B A R Wallace. Next question number उनचास, पाइनस में परागकण किस अवस्था में स्फुटित होते हैं? उनचास के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन सी चार कोशिकीय अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पचास, जिसमें पूछा गया है एल्जिनिक अम्ल पाया जाता है। पचास के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी भूरे शैवाल के कोशिका भित्ति में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्यावन, केंद्रिका डैश के संश्लेषण हेतु स्थल होता है। इक्यावन के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन डी राइबोसोमल आरएनए के लिए संश्लेषण स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बावन, जिसमें पूछा गया है भ्रूण को भ्रूण कोश डैश के भित्ति से घिरा होता है। क्वेश्चन नंबर बावन के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी गुरु बीजाणु धानी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तिरपन, जिसमें पूछा गया है निम्नलिखित हार्मोन से कौन सा कोशिका के सतही ग्राही से संलग्न नहीं होता है। तिरपन के लिए इस क्वेश्चन का जो राइट विकल्प है वो है option D testosterone. Next question number चौवन, इक्विसिटम के किस भाग में कैराइनल कनाल पाई जाती है? चौवन के लिए जो राइट विकल्प है वो है option A protoxylem. Next question number पचपन, लिटमस प्राप्त होता है। पचपन के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी लाइकेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छप्पन, जिसमें पूछा गया है घरेलू मक्खी के पश्चपंख लघु संतोलकों में रूपांतरित हो जाते हैं, उड़ान अवधि में ये हैं। छप्पन के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी अग्रपंखों से द्रुततर स्पंदन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्तावन, टीनिया का जीवन चक्र डैश होता है। सत्तावन के लिए दिए गए क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो है option B digenetic. Next question अट्ठावन, फ्यूनेरिया में बीजाणु कोश किसके द्वारा बनते हैं? अट्ठावन के लिए जो राइट आंसर है वो है एम्फीथीसियम द्वारा, साथ ही साथ एंडोथीसियम द्वारा। तो इस तरह से इस अट्ठावन के लिए भी इन दोनों ऑप्शन में हमें डाउट है, इन दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो इसके लिए भी आपको आयोग द्वारा जारी करी गई उत्तरमाला की प्रतीक्षा करनी होगी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर उनसठ, समजात संरचनाओं का अस्तित्व निम्नलिखित में से किस घटना का सुझाव देता है? उनसठ में जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए, अपसारी विकास का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर साठ, एक साइफोनोस्टील जिसमें लीफ गैप दूर दूर हो कहलाता है। साठ के लिए दिए गए क्वेश्चन में से जो राइट विकल्प है वो है option C solenostele. Next question number इकसठ, संचित भोजन के रूप में फ्लोरिडिन स्टार्च पाया जाता है। इकसठ के लिए दिए गए क्वेश्चन में से जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी रोडोफाइसी में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बासठ, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में एक जैसी प्रकार के गुणों को भेजने को निम्न में से किसकी परिभाषा है? बासठ के लिए दिए गए ऑप्शन में से जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी आनुवंशिक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तिरसठ, वयस्क मानव के पाचन पथ में निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम नहीं पाया जाता है? तिरसठ के लिए दिए गए विकल्प में से जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी रेनिन, जो कि नवजात शिशुओं में ही पाया जाता है, वयस्क में ये नहीं पाया जाता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चौंसठ, एम्फीऑक्सस के गैस्ट्रुलेशन प्रक्रिया के समय कौन सी अंग विकास होती है? चौंसठ के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए न्यूरलीकरण। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ, जिसमें पूछा है पेय पदार्थ देने वाला पौधा कॉफिया अरेबिका किस कुल का सदस्य है? पैंसठ के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा दिए गए ऑप्शन में से बी रूबिएसी फैमिली। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छाछठ, जिसमें पूछा है यूनियो में कैबर्ट्स ऑर्गन का क्या काम होता है? छाछठ के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए उत्सर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सड़सठ, वॉटसन एवं क्रिक का डीएनए मॉडल है। वॉटसन एवं क्रिक का जो डीएनए मॉडल है वो है ऑप्शन बी, बी टाइप का, जिसमें एक टर्न में दस बेस पेयर पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर अड़सठ, जिसमें पूछा है एंजाइम विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? सही ऑप्शन को हमें चूज करना है। अड़सठ के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, सभी सक्रियण ऊर्जा को घटाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर उन उनहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा कोडॉन सामान्यतः वैलीन को कूटबद्ध करता है, परंतु प्रारंभिक कूट होने पर फॉर्मिलेटेड मिथियोनिन के लिए कूट संदेश देता है? दिए गए क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा option A G U G. Next देखिए क्वेश्चन नंबर सत्तर, साइकॉन में किस प्रकार का कैनाल तंत्र मिलता है? सत्तर के लिए जो राइट विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन डी रैगॉन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा निस्यंदक भोजी नहीं है? क्वेश्चन नंबर इकहत्तर के लिए जो राइट क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में जो दिया गया क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निस्यंदक भोजी नहीं है, इसके लिए जो दिया गया सही विकल्प है वो है ऑप्शन डी एस्टीरियसिस एस्टेरियस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बहत्तर, जिसमें पूछा है डैश एक पारस्परिक क्रिया है जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी को न हानि न लाभ। बहत्तर के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन ए सहभोजिता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, जिसमें हमें पूछा गया है दो निडल के साथ बौनी टहनी पाई जाती है। तिहत्तर के लिए दिए गए क्वेश्चन के विकल्प में से जो सही विकल्प है वो है ऑप्शन डी पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, कार्बनिक अम्ल का श्वसन गुणांक होता है। चौहत्तर के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन डी एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, जिसमें दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक वायु प्रदूषक है। पचहत्तर के लिए जो राइट आंसर है वो है option D carbon dioxide. Next question number छिहत्तर, निम्न में से किसे वोल्फ मॉस कहते हैं? छिहत्तर के लिए जो राइट विकल्प है वो है option B Cladonia rangiferina. Next question number सतहत्तर, जिसमें पूछा है बहुकोशिकीय मूलाभ डैश में मिलता है। सतहत्तर में जो राइट ऑप्शन है वो है option C Funaria. Next question अठहत्तर, विभिन्न वर्गों के मध्य उत्पादक और उपभोक्ता के संबंध को कहते हैं। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर अठहत्तर के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी खाद्य जाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, नेरिस नेरिस स्पीसीज में पर्ण विन्यास किस प्रकार का होता है? उन्यासी के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी चक्रीय।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर अस्सी, रेलवे स्लीपर बनाने में किसकी लकड़ी प्रयुक्त की जाती है? अस्सी के लिए जो राइट आंसर है दिए गए ऑप्शन में से वो है सोरिया रोबस्टा, यानी कि option A. Next question number इक्यासी, इक्यासी में हमें पूछा है मेढक के हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? इक्यासी के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बयासी, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का गुण दी गई सभी शैवाल में किसके किसमें पाया जाता है? बयासी के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए साइफ साइनोफाइटा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तिरासी, जिसमें हमें पूछा है हर्डमेनिया का उत्सर्जी अंग कौन सा है? तिरासी के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी न्यूरल ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौरासी, जिसमें हमें पूछा है प्राकृतिक चयन के द्वारा जातियों का उद्भव का सिद्धांत किसने दिया था? चौरासी के लिए जो राइट आंसर है वो है option A Charles Darwin. Next question number पचासी, निम्न में से किसमें हार्मोन शब्द का गठन किया था? पचासी के लिए जो राइट आंसर है वो है option C E H Starling ने। नेक्स्ट क्वेश्चन छियासी, बोलने की अवधि में निम्नलिखित में से कौन सा वाक्तंतुओं के कंपन के लिए उत्तरदायी है? क्वेश्चन नंबर छियासी के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन डी निश्वसित। क्वेश्चन नंबर सत्तासी, कागजन का दूसरा नाम है। सत्तासी के लिए जो राइट आंसर है वो है option A cork cambium. Next question number अट्ठासी, रैनवियर की गांठ कहाँ पर पाई जाती है? अट्ठासी के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी एक्सॉन। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नवासी, बहुत से पौधों में मेडुलरी बंडल पाए जाते हैं। नवासी के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी निक्टैंथस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नब्बे, जिसमें पूछा है तिलचट्टे में अंतःकंकाली संरचना टेंटोरियम पाई जाती है। नब्बे के लिए दिए गए विकल्पों में से जो राइट उत्तर है वो होगा ऑप्शन डी सीड्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, यदि एक जीव का थैलस जैसे एक कवक जब एक या एक से अधिक जनन संरचनाओं में संपूर्ण बदल जाता है कहलाता है। इक्यानवे के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी होलोकॉर्पिक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बानवे, केंद्रकीय पित्त के साथ संशोधित प्रोटोस्टील जाना जाता है। बानवे के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए साइफोनोस्टील। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तिरानवे, हिरुडिनेरिया ग्रैन्युलोसस कुल कितने खंडों का बना होता है? तिरानवे के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी तैंतीस, ये तैंतीस खंडों का बना होता है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चौरानवे, यूरोमैस्ट्रिक्स के किस कशेरुक में वाई आकार की शेवरॉन हड्डी मिलती है? चौरानवे के लिए जो राइट आंसर है वो होगा यहाँ पे कॉडल, यानी कि ऑप्शन ए पुक्षीय। इस क्वेश्चन में भी हमें डाउट है तो आयोग की आंसर की आने तक का आपको वेट करना होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर पंचानवे, निम्नलिखित में से कौन सा तुल्य रूपता का एक उदाहरण है? पंचानवे के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी शकरकंद तथा आलू, बोगनवेलिया का कांटा तथा कुकरबिटेसी का प्रतान। ऑप्शन ए एवं बी दोनों होंगे, यानी कि ऑप्शन सी पंचानवे का राइट आंसर होगा। ए और बी दिए गए उदाहरण तुल्य रूपता का है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छियानवे, स्कॉलियोडॉन के कपाली तंत्रिका में कितने जोड़े होते हैं? छियानवे के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी दस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर संतानवे, निम्न में से किसने लेमार्कियन सिद्धांत पर आपत्ति जताई थी? संतानवे के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन सी ए वाइजमान ने आपत्ति जताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अंठानवे, कैरियोफाइलेसी कुल में बीजांड विन्यास होते हैं। अंठानवे के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए मुक्त स्तंभी, यानी कि फ्री सेंट्रल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, किस प्रकार के जीवाश्म में बाह्य एवं आंतरिक दोनों संरचना परिरक्षित होती है? क्वेश्चन नंबर निन्यानवे में जो राइट आंसर होगा वो होगा option A petrification. Next question number सौ, जिसमें पूछा है कौन सा बाइस्पोरिक प्रकार का भ्रूणकोश है? सौ में दिए गए विकल्प में से जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन सी एलियम। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, बैक्टीरियोफेज का आविष्कार किया। एक सौ एक के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी स्वतंत्र रूप से डब्ल्यू टॉर्ट और फेलिक्स डी हेरले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ दो, जिसमें पूछा है पाइला के रेडुला के हर पंक्ति में कितने दांत होते हैं? तो पाइला के रेडुला में जो दांत होते हैं उनकी संख्या होगी दो एक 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 दो, इक्कीस हजार एक सौ बारह। ऑप्शन ए होगा क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए एक सौ तीन, गन्ने में कार्बन डाइऑक्साइड का संकारक है।
दिए गए क्वेश्चन 103 के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी फॉस्फोइनाइल पायरुविक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104, 104 में हमें पूछा है भ्रूणकोश के तंतु रूप उपकरण डैश में मिलता है। 104 के लिए जो राइट विकल्प है वो है सहायक कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105 जिसमें पूछा है हाइड्रा में जनदों का निर्माण उद्दीपित होता है। 105 के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए ऑक्सीजन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 106, 106 में हमें पूछा है दोहरा परिसंचरण तथा दोहरा श्वसन क्रमशः पाया जाता है। 106 के लिए दिए गए विकल्प में से जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी ऑरिक्टोलैगस तथा कोलंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107, ग्रामीणी कुल में लॉडिक्यूल का प्रतिनिधित्व करता है। 107 में जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी सहपत्र यानी कि ब्रैक्ट। नेक्स्ट 108, अंबर जीवाश्म रूप है। 108 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी रेजिन स्राव का ठोस रूप का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 109, निम्न में से कौन सा प्राणी भूगोलीय रेल्म नहीं है? 109 के लिए दिए गए विकल्प में जो राइट आंसर है वो है option A Megachile. Next question number 110, निम्नलिखित में से कौन सा अनिवार्य वसा अम्ल है? 110 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी लिनोलिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 111, पीतक की मात्रा तथा उसके वितरण के आधार पर मेढक के अंडे होते हैं। 111 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी मध्य पीतकी तथा गोलार्ध पीतकी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सी फाइब्रिनाशनी है? क्वेश्चन नंबर 112 के लिए जो राइट आंसर है वो है option B thrombin. Next question 113, tadpole डिंब के शरीर में सुस्पष्ट दिखता है। 113 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी टैडपोल के डिंब में शरीर, सिर, धड़ एवं पूंछ तीनों स्पष्ट दिखते हैं, सिर और धड़ दोनों एक ही हो जाएगा। तो इस तरह से ऑप्शन डी हुआ 113 का राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 114, मैथनोजेनिक जीवाणु डैश से संबंधित है। 114 के लिए जो राइट आंसर है वो है option D archaebacteria. Next 115, chocolate dash के बीज से प्राप्त होता है। 115 के लिए जो राइट आंसर है वो है option B Theobroma cacao. Next question 116, परानुकंपी तंत्र नहीं करता है।
116 के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, श्वास नलिकाओं को संकुचित। तो इस तरह से ऑप्शन बी 116 का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 117, एम्फीऑक्सस विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? एम्फीऑक्सस के विषय में कौन सा सत्य नहीं है ये बताना है। 117 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी, तंत्रिका रज्जु नोटोकॉर्ड के पृष्ठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 118, निम्न में से ल्यूकोसोलेनिया किस वर्ग का है? और 118 के लिए जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कैलकेरिया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 119, लाइकेन के कवकांश सामान्यतः डैश से संबंधित है। 119 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, एस्कोमाइसिटीज, यानी कि ऑप्शन सी। 120, ब्रायोफाइटा के संबंध में निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पे हमें असत्य कथन के लिए बताना है। 120 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 121, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की अनुपस्थिति में पृथ्वी होगी। 121 के लिए जो राइट आंसर है वो होगा थार मरुस्थल जितनी गर्म। यदि पृथ्वी से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अनुपस्थित हो जाएगी तो जो हमारी पृथ्वी है वो थार मरुस्थल के जितनी गर्म हो जाएगी। तो 121 के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 122, गोलाकार प्रोटीन निम्नलिखित में से किसकी तरह कार्य नहीं करती है? 122 के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा एंजाइम की, ऑप्शन ए। 122 पे भी हमें इनके ऑप्शन में डाउट है तो आपको आयोग की आंसर की का प्रतीक्षा करना होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 123, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? 123 के लिए जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन सी, अनिषेक फलन के द्वारा फल उत्पन्न करने के लिए केवल जिब्रेलिन्स प्रभावी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 124 जिसमें पूछा गया है कुक्कुट में ऊष्मायन अवधि कितने दिन की होती है? 124 के लिए जो राइट विकल्प है वो है ऑप्शन बी, 21 दिन के लिए। नेक्स्ट और टीजीटी जीव विज्ञान 2021 के पेपर का अंतिम प्रश्न, ग्राम धनात्मक बैक्टीरिया के लक्षण हैं। 125 में जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। धनात्मक बैक्टीरिया के ये दिए गए तीनों लक्षण होते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन डी क्वेश्चन नंबर 125 का राइट विकल्प हुआ। तो इस तरह से टीजीटी जीव विज्ञान 2021 में प्रश्न थे और ये उनके सल्यूशन थे। आई होप ये वीडियो आपके लिए सहायक होगा। और जिन प्रश्नों के उत्तर में हमें डाउट थे, अगर उनके आंसर आपको पता है तो हमें कमेंट करके बताएं। और इस सॉल्यूशन के द्वारा आपके एग्ज़ाम में कितने आंसर सही हो रहे हैं ये भी हमें कमेंट करके बताएं। हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इससे हमें आगे की वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशंस मिलती है और सपोर्ट मिलता है। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही सहायक वीडियो के साथ।